हालो फ्रेंट रुष्सक्ती किचिन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज फ्रेंट्स मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ ड्राइफ रूट्स और माबा के लड़ू जो बहुत ही यमी टेस्टी एंड हेल्दी होते हैं तो फ्रेंट्स देखते हैं इन सभी को मैंने कैसे बनाया है आप फ्रेंट्स मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइब और सेयर कीजिएगा तो इन लड़ों को बनाने के लिए फ्रेंट्स मैंने यहाँ पर आदा किलो चीनी ली है और आदा किलो मावा लिया है जिसको मैंने घर पर ही बनाया है चार से पांच इलाइची लिये जिनको मैंने कूट लिया है आरदस पीस मैंने बादाम के लिए जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है पंदरा से सोला पीस मैंने बिस्ते के लिए है थोड़ी सी मैंने किसमिस लिया है दस पीस मैंने काजू के लिए है जिनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है थोड़ा सा मैंने नारियल लिया है जिसको मैंने कद्दू गस कर लिया है और थोड़ा सा मैंने गौंद लिया है और आधी को टोरी देसीगी लिया है चलिए तो फिल लटूओं को बनाना शुरू करते हैं अब मैंने एक कड़ाई ले ली है अब मैं इसमें देसीगी डालूँगी अब इसको गरम कर लेना है तो अब घी गरम हो चुका है तो अब मैं इसमें बॉन डाल दूँगी गौन को दो बार में बूनेंगे अब बॉन चुका है तो अब इसको हम निकाल लेंगे अब मैं बादाब भून लोगी गैस की फ्लेम को सलो ही रखना है सलो फ्लेम पर ही सारे ड्राइफ्रूट्स को हमें भूनना है इन्हें बहुत ज्यादा नहीं भूनेंगे हलका हलका ही भूनना है अब मैंने इसमें काजू डाल दीए है इनको भी फ्राई कर लेंगे अब मैं पिछ्टे डाल दूँगी लेवा को भूंचर यूज करने से इसका स्वाल बहुत ज्यादा पढ़ जाता है अब मैं किस्मिश डाल दूँगी अब नारियर के बरादे को भी भूल लेंगे अब कड़ाई हमारी काफी जर्म है तो आप गैस की फ्लैम को आफ कर देंगे और थोड़ी देर इसको बून लेंगे और निकाल लेंगे अब मैंने सबी चीजों को भून करके निकाल लिया है अब यह जो गौन है इसको हमें थोड़ा सा कूठ लेना है या इस तरीके से हाथों से मिसल लेंगे तो भी यह मिसल जाएगा आराम से क्योंकि यह बहुत अच्छे से भूना है अंदर तक होना है अब बापस से वही कडाई लेंगे और अब मावे को भूल लेंगे इसको इस तरीके से हलका सा प्रेस करते हुए और फलेट करके बार-बार भूनना है जिससे कि यह बहुत अच्छे से सभी तरफ से भूनने आए मावा को भूनने से लेड़ों का स्वाज जो होता है बहुत ही बहते ही नाता है तो मावा हमेशा आप भून करें सेमाल करें तो अब मावे का हलका हलका गुलाबी हो गया है तो इसका मतलब है मावा अच्छे से भून चुका है तो अब गैस की फ्लैम को हमें आप कर देना है और मावे को थोड़ा सा ठंडा करेंगे और कडाई से इसको निकाल लेंगे तो अब यह अच्छे से ठंडा हो चुका है तो अब मैं इसमें इलाजी डाल दूँगी जिनको मैंने दर दराग उठ लिया है अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे यह लर्दु बहुत ही स्वाधिष्ट होते हैं और स्वाधिष्ट होने के साथ साथ यह काफी हैल्दी होते हैं अब यह अच्छे से मिक्स हो चुका है तो अब मैं इसमें चीनी मिलाऊंगी चीनी को मैंने पीस लिया है और इसको मैंने थोड़ा सा दरदरा पीसा है बिल्कुल बारीक नहीं पीसा है अब मैं इसमें मिला दूँगी चीनी आप थोड़ी कम या जादा भी कर सकते हैं आप कम खाते हैं तो थोड़ी सी क्वांटिटी कम कर दीजिएगा आप इसको अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और यह अपने आप से बनना शुरू हो गया है आप देख सकते हैं आप इस बात का ध्यान रखें कि एक दम से गरम-गरम खोए में चीनी बिलकुल भी ना मिलाए अब दिखिए आप यह अच्छे से बनना शुरू हो गई है लड़ू आप बड़े हैं छोटे अपने हैसाब से कर सकते हैं कितना पढ़िया लड़ू बन करके तयार हुआ है इसी तरीके से मैं सारे लड़ू बना लूँगी तो फ्रेंट्स लड़ू बन करके तयार हो गई हैं आप देख सकते हैं कितने स्वाधिश्ट और अच्छे लड़ू बन करके तयार हुए हैं तो फ्रेंट्स वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल को त्रण सस्क्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो गंटी का वटन आ रहा है उसको जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिसे कि आने वाले वीडियोज का नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं नए वी सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए बाए बाए